हेलो डियर किड्स, इस वीडियो में हम कहानी Do Gappi के बारे में पढ़ेंगे। मतलब कि बच्चों, इस कहानी में दो गपोड़ियों की कहानी है। दो शेखी गप्पी मतलब जो शेखी बघारते रहते हैं, किसी भी चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर बोलते हैं, उनको हम गप्पी बोलते हैं। तो यहाँ पर दो गप्पियों की कहानी है। आइए अब हम इस कहानी को पढ़ना शुरू करते हैं। एक छोटे से शहर में दो गप्पी रहते थे, मतलब जो डींगे हाँकते रहते थे, बड़ी बड़ी बातें बोलते रहते थे। दूर की हाँकने वाले, दूर की हाँकने वाले मतलब बहुत ऊंची ऊंची फेंकने वाले, अपने को सबसे बड़ा बताने वाले, अपने आप को सबसे बड़ा बताते थे कि हम ही सबसे बड़े हैं, हमसे बड़ा कोई नहीं है। एक दिन दोनों में ठन गई, मतलब वो कहने लगा कि वो एक कहने लगा कि वो सबसे बड़ा गपोड़ी है और दूसरा बोलने लगा कि वो सबसे बड़ा गपोड़ी है। तो फिर उन दोनों में शर्त लग गई कि जो जीतेगा वो दो सौ रुपये मिलेंगे उसको और जो हारेगा वो दो सौ रुपये देगा दूसरे को। इस तरह से उनमें शर्त लग गई। तो बात शुरू हुई तो गप्पे लगने लगी, दोनों एक दूसरे को गप्पे सुनाने लगे। पहला बोला कि उसके पिताजी के पास इतना बड़ा इतना बड़ा मकान था कि कुछ मत पूछो, बरसों घूमो, दिन रात घूमो, पर उसके और छोर का पता ना चले। मतलब कि वो बोलने लगा कि उसके पिताजी के पास इतना बड़ा मकान था कि सारा दिन सारी रात घूमते रहो, लेकिन उसके और छोर का मतलब कहाँ से वो शुरू हो रहा है और कहाँ पर वो ख़त्म हो रहा है, इस बात का कोई पता नहीं लगा सकता था। तो दूसरे ने कहा, दूसरे गपोड़ी ने बोला कि सच है भाई, कि ठीक है कि ये सच मकान सचमुच इतना बड़ा रहा होगा कि हाँ ठीक है, हो सकता है कि ये मकान इतना बड़ा होगा जो तुम्हारे पिताजी का था। उसे मालूम था कि पहला गपोड़ी जो है, गप्पी जो है, वो एकदम झूठ बोल रहा था, लेकिन शर्त यही थी कि कोई किसी को झूठा नहीं बोलेगा और नहीं तो क्या होगा, वो शर्त को हार जाएगा। इसलिए उसे सच है भाई ऐसा ही कहना पड़ना उसकी मजबूरी थी। फिर पहला गप्पी बोला कि उस बड़े से मकान में घूमना बहादुरों का काम था, मतलब कि कोई हिम्मत वाला ही उस इतने बड़े मकान में घूम सकता था। उसके पिताजी उस मकान ने उस मकान को इस तरह से बनवाया था कि जैसे कोई चीन की दीवार हो। उसके पिताजी दूसरे भीमसेन ही थे। भीमसेन मतलब भीम जो ताकतवर थे, इतने तगड़े थे, इतने तगड़े थे कि बस मतलब कि वो फेंक ही रहा था। पहला गपोड़ी ने बोला कि उसके पिताजी बहुत ताकतवर थे और उसने अपने मकान को इस तरह बन इतना बड़ा बनवाया था कि कोई हिम्मत वाला ही, कोई बहादुर ही उसको घूम सकता था। फिर दूसरा गपोड़ी बोला कि भाई मेरे पिताजी के पास इतना लंबा बांस था कि कुछ मत पूछो, इतना लंबा इतना लंबा कि तुम्हारे पिताजी के मकान के इस सिरे से डालो तो दूसरे सिरे से निकल जाएगा।
फिर और फिर भी बचा रहेगा, क्योंकि गप थी, गप तो हमेशा गप ही होती है, वो कभी सच बात थोड़ी ना होती है। तो इस तरह से वो दूसरा गपोड़ी उससे भी बड़ा गप मारता है, शेखी बखारता है, बड़ी बड़ी डींगे हाँकता है। उस बांस से उसने बोला कि मेरे पिताजी के पास तो इतना बड़ा बांस था कि तुम्हारे घर के पिताजी के मकान में छेद भी हो जाए और फिर भी वो बचा रहेगा। उस बांस से यदि वो आसमान को छू दो तो बस आसमान में भी छेद हो जाएगा और झर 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 बारिश होने लगेगी, वर्षा होने लगेगी और पानी की धार लग जाएगी। तो पहले Gappi ने कहा ठीक है भाई ठीक है, अब मेरी सुन लो। मेरे पिताजी उस मकान से निकले तो उन्हें मिल गई एक घोड़ी। घोड़ी क्या थी, हिरन बछेड़ा था। जिस तरह से हिरन बहुत तेज़ भागता है उस तरह से उनकी घोड़ी बहुत तेज़ भागती थी। हवा से बातें करती थी, हवा से बातें करती थी मतलब हवा में उड़ती थी, बहुत तेज़ भागती थी। उड़ी सो उड़ी कहो दुनिया का चक्कर मारा है, मतलब इतनी तेज़ भागती थी कि पूरी दुनिया का चक्कर वो लगा सकती थी। हाँ, तो पिताजी थे, वो बोलता है कि उसके पिताजी थे घोड़ी पर सवार, घोड़ी पर बैठे हुए थे और तभी किसी कौवे ने बीट कर दी उस घोड़ी पर और उस पर एक पीपल का पेड़ उग गया। और उसके पिताजी तो आखिर उसके पिता ही पिताजी ही थे, अकल में भला कोई उनकी बराबरी कैसे कर सकता था। मतलब वो अपने पिताजी को बहुत ही ज़्यादा अक्लमंद बता समझता था। उन्होंने झट से पीपल के पेड़ पर मिट्टी डाली और खेत तैयार कर उसमें ज्वार बो दी। मतलब घोड़ी के ऊपर कौवे ने बीट करी, उसमें एक पीपल का पेड़ उगाया और उसके पिताजी ने उस पर मिट्टी डाली तो वहाँ पर एक खेत बन गया जिसमें उन्होंने ज्वार बो दी। अब बिना पानी के तो ज्वार कैसे बढ़े, ज्वार की फसल कैसे होगी, बस पानी बरस ही नहीं रहा था। तो फिर लोग परेशान थे, फसल बर्बाद हो जाएगी। बस समझो कि अकाल पड़ गया था। अकाल, अकाल मतलब जब पानी की कमी हो जाती है, लोग भूख के मारे प्यास के मारे मरने लगते हैं, खाना नहीं होने की वजह से लोग मरने लगते हैं, तो उसको बोलते हैं अकाल। तभी उसके पिताजी को वो लंबा सा बांस याद आया जिससे तुम्हारे पिताजी आसमान में छेद करके पानी बरसाते थे। बस घोड़ी पर सवार उसके पित, मेरे पिताजी ने तुम्हारे पिताजी के घर पहुँचे और उन्हें पानी बरसाने के लिए मना लिया, राज़ी कर लिया। फिर क्या कहना था, जहाँ जहाँ तुम्हारे पिताजी आसमान में छेद करके पानी बरसाते थे वहीं वहीं उसके पिताजी घोड़ी को ले जाते थे और जहाँ जहाँ घोड़ी जाती थी वहीं वहीं पीपल और वहीं जहाँ जहाँ पीपल वहीं ज्वार का खेत। अरे भाई कुछ मत पूछो, ऐसी ज्वार हुई, ऐसी ज्वार की फसल हुई कि जैसे मोती, सफ़ेद मोटे दाने, ऐसा वो डींगे हाँकता है अपने पिताजी के बारे में। तो ज्वार क्या थी, अमृत था। अब जो तुम्हारे पिताजी ने देखी वैसी अजूबा, अजूबा मतलब अनोखी, बहुत ही अलग तरह की ज्वार, तो मचल गए और पाँच सौ रुपये की ज्वार लेकर ही रहे। अब उसके पिताजी ने पैसे मांगे तो बोले कि अभी तो उनके पास पैसे नहीं हैं, उधार दे दो। अब मेरे पिताजी बहुत बड़े दरिया दिल तो थे ही, दरिया दिल मतलब दयालु थे, बहुत ही दया करने वाले थे। उन्होंने उधार दे दी ज्वार। और भाई क्या कहें, तुम्हारे पिताजी तो भी बहुत ही ईमानदार थे। उन्होंने कहा कि अगर मैं कर्ज नहीं उतार पाऊँ तो मेरे बेटे से पूरे पैसे ले लेना, मेरा बेटा बहुत अच्छा है और अच्छे बेटे अपने पिताजी का कर्ज ज़रूर अदा करते हैं। कर्ज मतलब जो उन पर उधार रहती है उसको चुकाते हैं।
तो दूसरे गप्पी ने सुना तो उसकी तो बोलती बंद हो गई, क्योंकि ये ये सच है भाई, ऐसा तो वो कह नहीं सकता था क्योंकि उसको कर्ज देना पड़ता, और झूठ है वो वो ही वो कह सकता था। सच कहता तो पाँच सौ रुपये का उधारी दे, उसको देनी पड़ती, और झूठ कहता तो शर्त हारने पर उसको दो सौ रुपये देने पड़ते। तो मतलब ये था कि एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई, कि मतलब एक तरफ दोनों तरफ से उसका नुकसान ही नुकसान था। उसने सोचा कुएं से तो खाई ही भली है। वो झट से बोला कि झूठ झूठ झूठ, मेरे पिताजी ने कभी तुम्हारे पिताजी से पाँच सौ रुपये की ज्वार ली ही नहीं थी। उसका तो बस इतना कहना था कि पहला गप्पी बोला कि मैं जीत गया, लाओ दो सौ रुपये दो। तो दूसरे गप्पी ने दो सौ रुपये देकर वो अपनी जान छुड़ाई। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली कि हमें हमेशा कभी भी सामने वाले को अपने से कम नहीं समझना चाहिए और किसी भी समस्या का समाधान निकालने के लिए अपनी बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए, अपनी सूझबूझ का प्रयोग करना चाहिए। तो इस जिस तरह से दोनों गपोड़ियों ने, दूसरे वाले गपोड़ी ने पहले गपोड़ी की को अपनी सूझबूझ से, अपनी बुद्धि का प्रयोग करके उससे दो सौ रुपये ले लिए और वो शर्त जीत गया। इस तरह से अपनी सूझबूझ से हम अपने जीवन में अलग-अलग परिस्थितियों से बाहर आ सकते हैं। तो ये था बच्चों इस कहानी का उद्देश्य। Thank you.